दोस्तों, यदि आप टेली प्राइम सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST से रिलेटेड जानकारी लेना चाहते हैं, तो इस संबंध में मेरे चैनल पर जो वीडियो अपलोड है उनको देखकर जानकारी ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं, सीख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे GST में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड के बारे में जिनकी की लाइबिलिटी बनती है GSTR-1 और GSTR-3B return को फाइल करने की, और जिनका टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर यानी फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में 5 करोड़ रुपए तक रहा है। तो ऐसे जो भी GST में रेगुलर रजिस्टर्ड हैं वो अपने आगे की रिटर्न यानी जनवरी, फरवरी, मार्च का जो क्वार्टर है 2021 का, यानी जनवरी 2021, फरवरी 2021 और मार्च 2021, यानी जनवरी टू मार्च 2021 का जो क्वार्टर है उसकी रिटर्न वो किस बेसिस पर फाइल करना चाहते हैं, QUARTERLY बेसिस पर फाइल करना चाहते हैं या MONTHLY बेसिस पर फाइल करना चाहते हैं। तो इसको सिलेक्ट करने का जो समय है दोस्तों वो 31 जनवरी 2021 तक ही है। यानी आगे का जनवरी टू मार्च 2021 का जो क्वार्टर है उसमें आप अपनी रिटर्न GSTR-1 और GSTR-3B MONTHLY basis पर फाइल करना चाहते हैं या QUARTERLY बेसिस पर फाइल करना चाहते हैं, तो इसके लिए सिलेक्ट करने का जो आपके पास समय है वो है सिर्फ 31 जनवरी तक। यानी 31 जनवरी तक आपने ये सिलेक्ट नहीं किया तो GST पोर्टल द्वारा जिसमें भी आपको रख दिया गया है, यानी GST पोर्टल द्वारा माइग्रेशन कर दिया गया है ऐसे सभी रेगुलर रजिस्टर्ड का जिनका टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में 5 करोड़ रुपए तक रहा था, उनका माइग्रेशन कर दिया गया है, या तो उनको MONTHLY रिटर्न में रख दिया गया है या फिर QUARTERLY रिटर्न में रख दिया गया है। और यदि 31 जनवरी तक आपने सिलेक्ट नहीं किया, यानी आपके पास अभी ऑप्शन है क्या कि GST पोर्टल द्वारा आपको जिसमें भी माइग्रेशन कर दिया गया है, QUARTERLY में कर दिया गया है या MONTHLY में कर दिया गया है, तो उसको चेंज कर सकते हैं आप अपनी आवश्यकता अनुसार। और ये जो आप चेंज कर सकते हैं ये सिर्फ 31 जनवरी 2021 तक ही कर सकते हैं, आगे के क्वार्टर यानी जनवरी टू मार्च 21 के क्वार्टर तक की रिटर्न फाइल करने के लिए। यदि आपने 31 जनवरी तक ये नहीं किया तो जनवरी टू मार्च की जो क्वार्टर है उसकी रिटर्न आपको उसी बेसिस पर फाइल करनी होगी जिसमें कि आपको माइग्रेशन कर दिया गया है बाय डिफॉल्ट GST पोर्टल द्वारा। यदि MONTHLY में रख दिया गया है तो फिर जनवरी टू मार्च 2021 की रिटर्न आपको MONTHLY बेसिस पर ही फाइल करनी होगी, और यदि QUARTERLY में रख दिया गया है तो जनवरी टू मार्च 2021 की जो आप रिटर्न फाइल करेंगे वो QUARTERLY बेसिस पर ही आपको फाइल करनी होगी। तो आपको सबसे पहले तो ये जानना होगा कि आपको किसमें रख दिया गया है।
यानी आप GST में रेगुलर रजिस्टर्ड हैं, आपका टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर 19-20 में पाँच करोड़ रुपए तक रहा था, तो आपको बाय डिफॉल्ट किसमें माइग्रेशन कर दिया गया है। तो पहले तो आपको ये देखना होगा कि MONTHLY में रख दिया गया है, QUARTERLY में रख दिया गया है, और यदि आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो 31 जनवरी 2021 तक जाकर चेंज भी कर सकते हैं, है ना। तो आपको आज बताएँगे कि आप किस तरह से ये देखेंगे कि GST पोर्टल द्वारा आपको किसमें माइग्रेट कर दिया गया है, यानी QUARTERLY रिटर्न में रख दिया गया है या MONTHLY रिटर्न में रख दिया गया है, और यदि आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, चलिए आपको बताते हैं। और इसके लिए समय आपके पास है सिर्फ 31 जनवरी 2021 तक। यदि आप 31 जनवरी 2021 तक ये कर लेंगे चेंज, तो वो चेंज आपके लिए एप्लीकेबल हो जाएगा, यानी जनवरी टू मार्च 2021 की रिटर्न आप उसी बेसिस पर फाइल कर पाएँगे। और यदि 31 जनवरी तक जाकर आपने चेंज नहीं किया तो जिसमें आपको माइग्रेट कर दिया गया है उसी बेसिस पर आपको रिटर्न फाइल करनी होगी जनवरी टू मार्च 2021 के लिए। तो सबसे पहले तो आप ये जाकर चेक कर लें कि आपका माइग्रेशन किसमें किया गया है। तो उसको कैसे चेक करेंगे आपको बताते हैं। आपका जो भी आईडी पासवर्ड उससे लॉगिन कर लें। जैसे कि मैंने यहाँ पर हमारी एक फर्म है, उसके आईडी पासवर्ड से मैंने GST पोर्टल पर जाकर लॉगिन कर लिया है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जाना होगा डैशबोर्ड के बाजू में आपको सर्विस का टैब मिलेगा, है ना। सर्विस के टैब पर कर देना है आपको क्लिक, और क्लिक करके यहाँ पर आ जाना है आपको कर्सर लेके आना रिटर्न पर। जैसे आप रिटर्न पर कर्सर लेकर आएँगे तो यहाँ नीचे आपको मिलेगा opt in for QUARTERLY return, इस जगह पर आपको जाना है। इस पर हमने कर दिया क्लिक। जैसे ही इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमको ये पता चल जाएगा कि हमको जनवरी टू मार्च 2021 क्वार्टर के लिए किसमें माइग्रेशन किया गया है, MONTHLY फाइल में या फिर QUARTERLY फाइलर में, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2021 2021 ही रहने देंगे और सर्च पर कर देंगे हम क्लिक। जैसे ही हमने सर्च पर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारा टर्नओवर भी बताया जाएगा। मैं जिस फर्म के आईडी पासवर्ड से लॉगिन किया है, है ना, उनका टर्नओवर डेढ़ करोड़ रुपए से पांच करोड़ के बीच में रहा है फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में, तो ये भी इस जगह पर बता दिया जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमको किसमें रख दिया गया है, यहाँ पर देखेंगे सेलेक्ट फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ पर हमारी जो फर्म है इसको MONTHLY में रख दिया गया है, ठीक है ना। तो इस जगह आपको पता चल जाएगा कि आपको MONTHLY में रखा गया है या फिर QUARTERLY में रख दिया गया है। यदि MONTHLY में आपको रख दिया गया है और आप MONTHLY में ही रहना चाहते हैं, यानी MONTHLY में रखने का मतलब क्या है कि दोस्तों यदि आपको MONTHLY में यहाँ पर सेलेक्ट फ्रीक्वेंसी में आपको MONTHLY कर दिया गया है तो इसका मतलब यह है कि जनवरी टू मार्च, यहाँ पर आपको क्वार्टर भी शो रहा है जनवरी टू मार्च, ये जनवरी टू मार्च 2021 के लिए सेटिंग की गई है, ठीक है ना, इसके बाद के लिए नहीं है ना। तो जनवरी टू मार्च में क्या किया गया है, MONTHLY में। यदि आपको MONTHLY में रख दिया गया है और आप MONTHLY में रखने का मतलब यह है कि यदि इस जगह आपको सिलेक्ट फ्रिक्वेंसी में MONTHLY में रख दिया गया है तो आपको अपनी GSTR-1 return और GSTR-3B return दोनों ही MONTHLY basis पर फाइल करनी होगी, है ना। और यहाँ पर आपको यह भी पता चल जाएगा कि कौन सी रिटर्न आपको कब फाइल करनी है। यदि आपको MONTHLY में रख दिया गया है तो आपकी जो GSTR-1 return है वो मंथ फर्स्ट के लिए यानी जनवरी मंथ के लिए यहाँ पर 11 फरवरी 2021 तक फाइल करनी है, ड्यू डेट हो गई। और सेकंड मंथ है यानी फरवरी मंथ हो जाएगा सेकंड, उसकी जो रिटर्न फाइल करनी है GSTR-1 वो 11 मार्च 2021 तक फाइल करनी है। और मंथ थ्री यानी मार्च मंथ की जो GSTR-1 return है वो 11 अप्रैल 2021 तक फाइल करनी है, ये इसकी ड्यू डेट हो गई। GSTR-3B की बात करें तो मंथ वन की GSTR-3B 22 फरवरी 2021 तक, है ना। किसी किसी के में 24 फरवरी 2021 भी हो जाएगी क्योंकि स्टेट वाइज डिवाइड किया गया है ना। तो हमारी जो फर्म जिस स्टेट में है उसके लिए GSTR-3B की रेट डेट रहेगी 22 फरवरी 2021 फर्स्ट मंथ यानी जनवरी के लिए। सेकंड मंथ यानी फरवरी मंथ की GSTR-3B file करने की ड्यू डेट रहेगी 22 मार्च 2021 और थर्ड मंथ यानी मार्च मंथ की रिटर्न GSTR-3B file करने की ड्यू डेट रहेगी 22 अप्रैल 2021। यानी MONTHLY में यदि आपको रख दिया गया है तो दोस्तों आपको GSTR-1 return और GSTR-3B return ये दोनों ही आपको MONTHLY basis पर ही फाइल करनी होंगी, ठीक है ना। तो यदि आपको जिसमें रख दिया गया है यहाँ पर सिलेक्ट फ्रिक्वेंसी में आपको देखना है, यदि आपको यहाँ पर MONTHLY में रख दिया गया है और आप MONTHLY में ही रहना चाहते हैं, यानी आप अपनी GSTR-1 और GSTR-3B return January to March quarter 2021 के लिए MONTHLY basis पर ही फाइल करना चाहते हैं और आपको यहाँ पर सिलेक्ट फ्रिक्वेंसी में MONTHLY ही रख दिया गया है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई प्रोसेस नहीं करनी है। यानी बाय डिफॉल्ट आपको MONTHLY में रख दिया गया और आप MONTHLY में ही रहना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। लेकिन इसी तरह से यदि आपको QUARTERLY में यहाँ पर रख दिया गया, जिनको QUARTERLY सिलेक्ट किया गया, ये बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट किया गया और इसका सिलेक्शन का मुझे कोई आधार भी समझ में नहीं आया है, क्योंकि किसी को जिसको चाहे उसको QUARTERLY में रख दिया गया, जिसको चाहे उसको MONTHLY में रख दिया गया है ना। तो यहाँ पर MONTHLY सिलेक्ट है। यदि यहाँ पर QUARTERLY सिलेक्ट हो, आप देखने जाएँ और आपको QUARTERLY में सिलेक्शन कर दिया गया है ना, MONTHLY की जगह QUARTERLY होगा यहाँ पर, है ना, ग्रीन जो बटन आपको शो हो रहा है ये इस जगह पर शो होगा, है ना। तो यदि आपको QUARTERLY में रख दिया गया है तो फिर आपको QUARTERLY में ही रहना है, तो आपको कुछ भी नहीं करना है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों क्या है, आपके लिए ऑप्शनल है, आप चाहें तो MONTHLY में भी जा सकते हैं, यानी बाय डिफॉल्ट आपको किसी में भी सिलेक्ट कर दिया गया हो आप उससे दूसरे में भी जा सकते हैं। जैसे यहाँ पर MONTHLY में सिलेक्ट कर दी, हम यदि चाहें तो QUARTERLY में सिलेक्ट करना चाहें तो QUARTERLY में भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन बाय डिफॉल्ट आपको जिसमें रख दिया गया है और आप उसी में रहना चाहते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है। आप चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्रोसेस करनी होगी, कैसे करनी होगी वो आपको बताते हैं। अब यहाँ पर मान के चलते हैं हमारी ये जो फर्म है इसको MONTHLY में रख दिया गया है, हम चाहते हैं कि इसको QUARTERLY में कर लें, तो हम क्या करेंगे, QUARTERLY पर कर देंगे क्लिक। जैसे ही मैंने QUARTERLY पर क्लिक किया तो ये देखिए QUARTERLY आ गया यहाँ पर, है ना। QUARTERLY में आपको ग्रीन बटन होने लगा और सेव का एक्शन भी हमारे पास आ गया।
अब हमको इसको सेव करना होगा। ये कब करना होगा? जबकि बाय डिफ़ॉल्ट हमको जिसमें रखा गया है, हम उसमें ना रहने रहना रहना चाहते, किसी और में रहना चाहते हैं, यानी MONTHLY में सिलेक्ट किया था। अगर हम MONTHLY में रहना चाहते तो हमको कुछ भी नहीं करना था, हमको MONTHLY में नहीं रहना, हमको QUARTERLY में रहना है, तो हम इसको, ये हमारे पास ऑप्शन है कि जनवरी टू मार्च क्वार्टर के लिए हम यहाँ पर बाय डिफॉल्ट कुछ भी सिलेक्ट कर दिया गया हो, हम उसको बदलना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ पर MONTHLY में कर दिया गया था, हम इसको QUARTERLY में करना चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पर QUARTERLY पर क्लिक कर दिया। अब देखिए QUARTERLY पे यहाँ पर ग्रीन बटन होने लगा और सेव का एक्शन भी आ गया। अब हम सेव पर कर देंगे क्लिक। और आपको एक बात और याद रखनी है कि जैसे ही आपने यहाँ पर QUARTERLY किया तो देखिए रिटर्न यहाँ पर बदल गई है ना, रिटर्न की जो ड्यू डेट थी वो बदल गई, यानी GSTR-1 जो रिटर्न है मंथ थ्री में हम फाइल करेंगे तो 13 अप्रैल 2021 को हमको इसको फाइल करनी है, ये हमारी ड्यू डेट हो जाएगी। और GSTR-3B भी हमको QUARTERLY ही फाइल करनी है, फर्स्ट मंथ और सेकंड मंथ पे नॉट एप्लीकेबल यहाँ पर आ गया है ना। तो GSTR-3B return हमको QUARTERLY बेसिस पर फाइल करनी है। आपको ये याद रखना है दोस्तों कि अब ये नहीं चलेगा कि जनवरी 2021 और इससे आगे के पीरियड के लिए अब ये नहीं चलेगा कि आप GSTR-1 return तो QUARTERLY बेसिस पर फाइल करते रहें और GSTR-3 MONTHLY basis पर फाइल करते रहें, तो अब ये नहीं होगा। अब या तो आप GSTR-1 और GSTR-3B return दोनों MONTHLY बेसिस पर फाइल करेंगे या फिर GSTR-1 और GSTR-3B return दोनों QUARTERLY बेसिस पर फाइल करेंगे, है ना। तो QUARTERLY बेसिस हमने क्या किया, यहाँ पर MONTHLY में हमको रखा गया था, हमको QUARTERLY करना था तो हमने QUARTERLY को यहाँ पर क्लिक किया और सेव हमारे पास बटन यहाँ पर सक्रिय हो गया, सेव पर मैंने कर दिया क्लिक। जैसे ही मैंने सेव पर क्लिक किया तो यहाँ पर आ गया are you sure you would like to file your GSTR-1 and GSTR-3B for the January to March 2021 at QUARTERLY frequency. तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आप श्योर हैं कि आप जनवरी टू मार्च 2021 की जो रिटर्न है वो GSTR-3B और GSTR-1 return QUARTERLY frequency में यानी QUARTERLY बेसिस पर फाइल करना चाहते हैं, तो हम इसको कर देंगे ओके, है ना। जैसे ही हमने ओके किया तो देखिए दोस्तों आपको दूसरी बात यह भी याद रखनी है कि यहां पर एरर आ गया, यानी जब बदलने गए तो यहां पर कहा जा रहा है कि आप ये तभी चेंज कर पाएंगे जबकि आपने दिसंबर 2020 की GSTR-3B return file कर दी है। तो दोस्तों आपको ये याद रखना है कि आपको बाय डिफॉल्ट जिसमें माइग्रेट कर दिया गया है तब तो आपको कुछ भी प्रोसेस नहीं करनी है, लेकिन जब आप चेंज करने जाएंगे और चेंज करते समय यदि आपके पास ऐसा एरर आ जाता है, इसका मतलब यह है कि आपको पहले दिसंबर 2020 की GSTR-3B return file करनी होगी, तभी आप इसको चेंज कर पाएंगे। यदि आपने दिसंबर 2020 की रिटर्न फाइल नहीं की है तो आप इसको चेंज नहीं कर पाएंगे और जिस फ्रीक्वेंसी में आपको रख दिया गया है आपको उसी में रहना होगा। जैसे कि हमको यहाँ पर MONTHLY में कर दिया गया था और हम QUARTERLY करना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर कहा गया कि आपने अभी दिसंबर 2020 की GSTR-3B return file नहीं की है, पहले आप दिसंबर 2020 की GSTR-3B return file करें, उसी के बाद आप इसको चेंज कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर फिर से MONTHLY में आ गया ये। अब हम इसको क्लोज कर देते हैं तो ये देखिए MONTHLY में ही रहेंगे हम।
तो दोस्तों आपको ये याद रखना है कि सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपका टर्नओवर यदि पिछले फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में पाँच करोड़ रुपए से कम रहा है तो पहले आपको ये देखना है। कैसे देखना है मैंने आपको बता दिया कि आपको कौन सी फ्रीक्वेंसी में रखा गया है, यानी MONTHLY या QUARTERLY में, और जिसमें रखा गया है उसी में रहना चाहते तो आपको कुछ भी नहीं करना है, और चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज किस तरह से करेंगे वो भी मैंने बता दिया। और चेंज करने के लिए जरूरी है कि दिसंबर 2020 की GSTR-3B return आपने फाइल कर दी हो। यदि आपने दिसंबर GSTR-3B की रिटर्न अभी तक फाइल नहीं की है तो फिर आप फ्रिक्वेंसी को चेंज नहीं कर पाएंगे जिसमें आपको रख दिया गया है। जनवरी टू मार्च 2021 को आपको उसी बेसिस पर रिटर्न फाइल करनी होगी। और यदि आप चेंज करना चाहते हैं तो पहले दिसंबर 2020 की GSTR-3B return file कर लिए, 31 तारीख तक फाइल कर लीजिए, और 31 तारीख को ही फाइल करने के बाद आप इस जगह पर आइए और अपनी फ्रिक्वेंसी को चेंज करके और सेव कर लें। तो फिर आप जनवरी टू मार्च दो, 2021 की जो GSTR-1 और GSTR-3B return है वो आप जैसा चाहते हैं उस तरह से कर सकते हैं फाइल, ठीक है ना। तो दोस्तों आशा है कि आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।